नमस्कार दोस्तों multibagger smart YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम छह ऐसे स्टॉक्स देखने वाले हैं जो कि दोस्तों टेक्निकली काफ़ी ज़्यादा मजबूत नज़र आ रहे हैं। दोस्तों, मैं अक्सर हमारे वीडियोस में केवल और केवल टेक्निकल चार्ट पर ही, टेक्निकल एनालिसिस पर ही फोकस करता हूं और उसी ने दोस्तों मुझे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट भी दिया हुआ है, जिसके चलते दोस्तों मैं भी आपको यही सलाह दूंगा कि टेक्निकल चार्ट देखना सीख जाइए। दोस्तों, आपका जो काम है काफ़ी आसान हो जाएगा। जो सबसे पहला स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है C E S C। Fundamental wise ये जो स्टॉक है अच्छा है, ठीक ठाक है और समय समय पर दोस्तों स्टॉक अच्छा चलता भी है। जैसे कि दोस्तों अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक निचले स्तर से ऑलरेडी टू एक्स हो चुका है, जो कि अच्छी बात है और टेक्निकल चार्ट भी इसका काफ़ी ज़्यादा मजबूत है। ये पर्टिकुलर स्टॉक दोस्तों हमने हमारी जो telegram चैनल है, ये वाला telegram चैनल अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मल्टीपल टाइम दोस्तों आपके सामने रखा गया था। ये जो स्टॉक है हम सेवेंटी सिक्स रुपीज़ से दोस्तों इसको ट्रैक करते आ रहे हैं और वन फिफ्टी आपके सामने है, मतलब कि ये स्टॉक मल्टीबैगर हुआ है हमारे सामने ही। अभी बात करते हैं दोस्तों सी एस सी में मौजूदा हालात क्या है। तो दोस्तों अगर आप देखेंगे तो बहुत ही खूबसूरत सा यहाँ पर एक वन ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का एक बेस एरिया था। आप देखिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था, लेकिन इसके बारे में तो हमने हमारे telegram चैनल पर आपको बता ही दिया था। आप देखिए दोस्तों कितना अच्छा रैली बताया स्टॉक ने और कहीं ना कहीं दोस्तों इतनी अच्छी टू एक्स रैली के बाद में स्टॉक जो है वो जनरली नीचे थोड़ा बहुत पुल बैक दिखाता ही है और यही दोस्तों यहाँ पर भी हुआ। ये जो स्टॉक है वन ट्वेंटी सेवन, वन ट्वेंटी रुपीज़ तक पहुंचा और उसके बाद में फिर से यहाँ पर एक रिवर्सल दिखाया और इसी रिवर्सल के बाद में दोस्तों ये जो इसका ऑल टाइम हाई था 150 के अराउंड, स्टॉक वापस से वहीं पर आ चुका है और ऑलमोस्ट दोस्तों ब्रेकआउट की कगार पर है। तो अगले कुछ दिनों के लिए दोस्तों सी एस सी आप अपने रडार पर अवश्य रखिएगा। नीचे में दोस्तों ध्यान में रखना है कि ये जो वन ट्वेंटी सेवन रुपीज़ का जोन है उसके नीचे अगर चार्ट खिसक जाता है तो इसका चार्ट स्ट्रक्चर खराब हो जाएगा। बाकी दोस्तों नीचे में आप वॉल्यूम भी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट होता हुआ नजर आ रहा है। दूसरे नंबर का जो स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है S D B L, Som distilleries and breweries limited. Fundamental wise ये स्टॉक भी आपको अच्छा लग सकता है। ये पर्टिकुलर स्टॉक भी अगर आप देखेंगे तो निचले स्तर से टू एक्स से ज़्यादा ही हो चुका है, वन फिफ्टी का दोस्तों स्टॉक और आप देखिए दोस्तों थ्री नाइन्टी रुपीज़ का हाई इसने लगाया हुआ है। आप देखेंगे दोस्तों तो ये पर्टिकुलर स्टॉक बहुत ही अच्छा यहाँ पर एक टेक्निकली राउंडिंग बॉटम वाला ब्रेकआउट दिया था 160 के अराउंड और जनरली दोस्तों 160 का 2x का टारगेट बनता है जब भी कभी ऐसा हिस्टोरिकल ब्रेकआउट होता है। और बाय द वे दोस्तों ये वाला जो पैटर्न है मेरा फेवरेट पैटर्न है, जिसको मैं मल्टी बैगर पैटर्न भी कहता हूँ। और ये वाला जो है पैटर्न मैंने आ, हमारे स्विंग ट्रेडिंग के कोर्स में दोस्तों इसको बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, तो आप चाहे तो दोस्तों हमारा स्विंग ट्रेडिंग का कोर्स एनरोल कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बाकी दोस्तों एस डी बी एल की बात करते हैं तो यहाँ पर भी वही हुआ है सी एस सी के साथ में जो हुआ था। स्टॉक टू एक्स होता है, यहाँ से लेकर यहाँ तक बढ़ता है और छोटा सा पुल बैक तो आना बनता भी है, तभी दोस्तों कोई भी चार्ट स्ट्रक्चर होता है वो मजबूत बनता है।
अगर दोस्तों कोई भी स्टॉक ऐसे ही चलता जाएगा ऊपर का ऊपर तो आपको ना ही दोस्तों एंट्री की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ना ही दोस्तों आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा पाएंगे। तो यही दोस्तों ऐसे जब भी ट्रेंड फॉलोइंग आपको करना है तो ऐसे बीच बीच में दोस्तों थोड़े बहुत पुल बैक्स नीचे की ओर में चार्ट थोड़ा बहुत खींच सकना चाहिए, जो कि यहाँ पर हम देख सकते हैं, ताकि दोस्तों फ्रेश जो है आप फिर से अगेन यहाँ फिर या फिर जो री एंटर करना चाहते हैं वो तो री एंटर कर ही सकते हैं, लेकिन जो प्रीवियस रैली मिस कर चुके हैं वो भी दोस्तों यहाँ पर एंट्री ले सके। इसीलिए दोस्तों चार्ट पैटर्न ऐसा बनता है। तो यहाँ पर दोस्तों एक बहुत ही खूबसूरत सा कप पैटर्न या फिर आप कहें तो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भी हुआ है, या फिर दोस्तों एक हॉरिजॉन्टल लाइन का भी ब्रेकआउट हुआ है। स्टॉक का जो प्राइस है 300 के अराउंड है। ऑब्वियसली दोस्तों टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ का जोन जो है इसके लिए सपोर्ट का काम कर रहा है, तो टू सेवेंटी फाइव रुपीज़ के नीचे चार्ट नहीं खिसकना चाहिए। बाकी दोस्तों चार्ट स्ट्रक्चर मजबूत है, 390 का अगला रेजिस्टेंस हो सकता है। वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा। काफ़ी ज़्यादा मेहनत वगैरह लगती है ऐसे स्टॉक्स ढूंढने में, ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। अगला जो स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है बीपीसीएल। जी हाँ दोस्तों, फंडामेंटल वाइज आप देखेंगे तो ये स्टॉक आपको कहीं से भी पसंद नहीं आने वाला है। हाँ, केवल और केवल डिविडेंड के लिए ये स्टॉक जो है बहुत सारे लोग इसमें खरीदारी करते हैं, क्योंकि तीन साढ़े तीन परसेंटेज का डिविडेंड ये दे देता है सालाना। लेकिन दोस्तों फंडामेंटल्स आप देखेंगे तो कहीं से भी ये इन्वेस्टमेंट ग्रेड वाला स्टॉक्स आपको नहीं लगने वाला है। बावजूद दोस्तों, बावजूद अगर आप देखेंगे तो स्टॉक ने टू एक्स से ज़्यादा का रिटर्न दे दिया है। और अगर दोस्तों यहीं पर आप फंडामेंटल्स चेक करते रहते तो अभी भी चेक करते ही रह जाते, क्योंकि आप देखिए अभी भी इसके फंडामेंटल्स तो नहीं अच्छे हैं, लेकिन टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर अगर आप देखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार इसमें जानकारी मिलने वाली है। जैसे कि दोस्तों स्टॉक ने सबसे पहले यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, फिर यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, और हर बार दोस्तों स्टॉक जो है वो ऊपर का ऊपर चढ़ा है। तो यही दोस्तों खासियत होती है। और फिर से दोस्तों स्टॉक जो है, जैसे कि मैंने आपको मजबूत अप ट्रेंड की कहानी सुनाई कि स्टॉक धीरे धीरे बढ़ता है, अच्छी बात है, फिर से आप री एंटर कर सकते हैं, या फिर दोस्तों प्रीवियस रैली जो मिस कर चुके हैं उनके लिए एंट्री अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है। यहाँ पर भी दोस्तों अच्छा चला है स्टॉक, आप देख ही सकते हैं। स्टॉक जो है एक समय पर 400, 400 के भी नीचे ट्रेड कर रहा था और 400 से सीधा दोस्तों 700 तक पहुंचता है, और उसके बाद में दोस्तों थोड़ा बहुत पुल बैक आता है। 50 मूविंग एवरेज पर स्टॉक सपोर्ट लेता है, और आप देखेंगे दोस्तों 50 मूविंग एवरेज को ऑलमोस्ट काट ही चुका था, लेकिन आप जो है अगले कुछ दिनों के लिए ये स्टॉक भी रडार पर रखिएगा। ऑब्वियसली दोस्तों 600 का काफ़ी ज़्यादा मायने है, उसके ऊपर क्लोजिंग होना भी काफ़ी अच्छी बात है। और इसका जो अगला रेजिस्टेंस है सिक्स एटी सेवन रुपीज़ है। ये फाइव फोर्टी का जो जोन है उसके नीचे अगर चार्ट स्ट्रक्चर खिसकता है तो इसका चार्ट स्ट्रक्चर ख़राब हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों चौथे नंबर के स्टॉक की तरफ। दोस्तों हमारा जो अगला स्टॉक है, शेयर का नाम है एडलवेस फाइनेंशियल सर्विसेज, एडवेले एडलवेस फिनसर्व। दोस्तों इसका जो प्राइस है सेवेंटी सिक्स रुपीज़ के अराउंड है, और पिछले कई दिनों से ये जो स्टॉक है इसी एरिया के इर्द गिर्द घूम रहा है। अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक भी निचले स्तर से ऑलमोस्ट थ्री एक्स हो चुका है और इसके भी फंडामेंटल्स अगर आप देखेंगे तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि आप देखिए return on equity, return on capital employed, PEG ratio दोस्तों माइनस में है, मतलब कि ग्रोथ रेशियो इनकम माइनस में है। और आप देखिए दोस्तों डेप्ट टू इक्विटी रेशियो भी काफ़ी ख़राब है और प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम है। और ऑब्वियसली दोस्तों सेक्टर में एक ऐसी कंपनी है जो कि दोस्तों हमारी नज़र कहीं और हटती ही नहीं है। ऐसे में भी दोस्तों ये स्टॉक तीन गुना होता है तो अपने आप में ही दोस्तों टेक्निकल एनालिसिस का महत्व काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप देखेंगे इसका टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर तो स्टॉक ने यहाँ पर एक हिस्टोरिकल ब्रेकआउट दिया हुआ था। आप देखिए दोस्तों स्टॉक ने कितना लंबा कंसोलिडेशन किया। आप देखिए ऑलमोस्ट 2020 से यहाँ पर अभी जा करके 2023 के अराउंड एंड में वो भी ब्रेकआउट दिया और उस समय पर प्राइस था दोस्तों, आप देखिए उस समय पर प्राइस था fifty five rupees. Fifty five rupees से स्टॉक जो है वो अस्सी रुपये एटी रुपीज़ तक पहुंचता है और फिर से दोस्तों छोटा सा पुल बैक नीचे में आया हुआ है, तो यहाँ पर ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट ऑलमोस्ट होने ही वाला है। नीचे में दोस्तों वॉल्यूम काफ़ी अच्छा जनरेट हो रहा है और साथ ही में दोस्तों ये जो मूविंग एवरेज का क्रॉसओवर है ये भी दोस्तों इसको मजबूती प्रदान कर रहा है। तो ये स्टॉक भी आप अपने रडार पर रख सकते हैं। ऑब्वियसली ये जो सेवेंटी रुपीज़ का जोन है इसके लिए काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित हो रहा है, उसके नीचे नहीं जाना चाहिए। बाकी दोस्तों फिफ्टी का मूविंग एवरेज तो है ही। ऊपर में दोस्तों ये मल्टीपल रेजिस्टेंस जोन है जो कि आप अपने रडार पर रख सकते हैं। तो ऑल इन ऑल दोस्तों इसका भी टेक्निकल चार्ट स्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। यही दोस्तों कहानी है कि आप फंडामेंटल से नज़र हटाइए, आपको दोस्तों ऑटोमेटिक जो चीज़ें हैं वो साफ दिखनी शुरुआत हो जाएगी। अगला जो स्टॉक है पाँचवें नंबर का स्टॉक दोस्तों सीलन एक्सप्लोरेशन टेक्नोलॉजी लिमिटेड। काफ़ी अच्छे इसके भी फंडामेंटल्स आपको लगने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर भी दोस्तों कहानी वही है, पैग रेशियो काफ़ी ज़्यादा है। पैग रेशियो एक से कम होना चाहिए अगर आप फंडामेंटली अच्छी कंपनी ढूंढते हैं तो। लेकिन दोस्तों अच्छी कंपनी तो मिलती नहीं है, क्योंकि आप देखिए अच्छी कंपनी आपको लगेगी लेकिन वो महंगी लगेगी, दिक्कत यही है। आप देखिए दोस्तों स्टॉक जो है वो ये भी दो गुना हो चुका है पिछले एक ही साल में। सीलन एक्सप्लोरेशन दोस्तों आपके सामने हमने मल्टीपल टाइम रखा हुआ है, जैसे कि दोस्तों जून 10 को 2023 के आसपास ही दोस्तों ये वाला स्टॉक आपके सामने रखा था जब इसने ट्रायंगल पैटर्न बनाया था। ये तो था दोस्तों दूसरी बार। उसके पहले दोस्तों आप देखिए अठारह जून वाले महीने में ही 2022 में उस समय पर प्राइस था दोस्तों वन नाइन्टी वन रुपीज़। और आप देखिए दोस्तों वन नाइन्टी वन रुपीज़ से अभी तक इसको हम ट्रैक करते आ रहे हैं। तो जिन्होंने भी दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किया हुआ है, अच्छा है उनके लिए। बाकी दोस्तों अभी तक आपने नहीं किया है तो गलती मत कीजिए, अवश्य आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिलने वाला है। सीलन एक्सप्लोरेशन की बात करते हैं तो आप देखिए जितने भी लेवल्स है आपके सामने मैंने रख दिए थे पहले ही, और यहाँ पर दोस्तों स्टॉक जो है वापस एक काइंड ऑफ हिस्टोरिकल ब्रेकआउट इसको बोल सकते हैं, क्योंकि स्टॉक कभी भी 550 के ऊपर क्लोजिंग नहीं हो पाया है। हालांकि वो क्लोजिंग तो अभी भी नहीं हुआ है, लेकिन हाँ इस बार के चांसेस लग रहे हैं क्योंकि नीचे में वॉल्यूम थोड़ा बहुत है। लेकिन आप देखिए कहीं से भी हमको एक बीच में रेड कैंडल नहीं दिख रही है। ये जो 500 से 550 का जो जोन है, 500 से 550 का जोन, उसके बीच में एक भी आपको रेड कैंडल देखने को अभी के लिए तो नहीं मिल रही है। तो सेफर साइड दोस्तों 550 के ऊपर आप क्लोजिंग का वेट कर सकते हैं। और काफ़ी अच्छी इसने बड़ी रैली दिखाई हुई है। छोटा सा पुल बैक यहाँ पर आया हुआ था 50 का मूविंग एवरेज, इसीलिए दोस्तों मेरा फेवरेट है। वहाँ से ही स्टॉक जो है वो रिवर्स हुआ है। आप देखिए 400 से सीधा अभी जो है 550 पर ये स्टॉक पहुँच चुका है, मतलब कि आसानी से थर्टी परसेंटेज तो गेन ऐसे ही मिलेगा, थर्टी भी नहीं शायद फोर्टी परसेंटेज आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। सेलन एक्सप्लोरेशन के बाद में अगला जो स्टॉक है दोस्तों, शेयर का नाम है Lloyd metals and energy, Lloyd SME करके इसका लोगो क्या बोलते हैं, ठीक है, जो भी है, एनएसई का कोड है। और ये जो प्राइस है इसका 700 के अराउंड ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। हाई लो आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर भी दोस्तों ये जो स्टॉक है ऑलमोस्ट थ्री एक्स हो चुका है। अच्छी बात है। फंडामेंटल्स आपको शायद ये भी पसंद नहीं आएगा, क्योंकि आप देखेंगे तो प्रमोटर की प्लेजिंग है 21% के अराउंड, जो कि कम है लेकिन ठीक है, प्लेजिंग किसी लोगों तो पसंद ही नहीं करते हैं, तो हाँ यहाँ पर प्लेजिंग की मात्रा है। प्राइस अर्निंग वाइज ये जो स्टॉक है थोड़ा बहुत सस्ता भी है। रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड धमाकेदार है, जिसके चलते हो सकता है कि ये स्टॉक इतना अच्छा चल चुका है। फिर भी दोस्तों टेक्निकल चार्ट अगर आपके सामने है तो अभी हाल फिलहाल में ही स्टॉक लिस्ट हुआ था और ये डेली टाइम फ्रेम का टेक्निकल चार्ट है बाय द वे. और आप देखिए दोस्तों बहुत ही सुंदर सा राउंडिंग बॉटम, या फिर आप इसको कप पैटर्न भी बोल सकते हैं। प्रीवियस इसका जो हाई था उसके ऊपर क्लोजिंग होना काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है और इसने क्लोजिंग दिया हुआ है। नीचे में वॉल्यूम भी है, क्योंकि ये वाला वॉल्यूम की डंडी बहुत लंबी होती है, जिसके चलते ये सारी कंपैरिजन करेंगे तो छोटी लगने लगती है। लेकिन हाँ, ये 650 का जोन है, उसके नीचे अगर क्लोजिंग होता है तो इसका चार्ट स्ट्रक्चर खराब हो जाएगा। बाकी दोस्तों all in all chart structure अच्छा है। सात सौ रुपये के ऊपर इस हफ्ते में क्लोजिंग हो जाती तो अच्छी बात रहती। 696 के अराउंड क्लोज हुआ है, तो हाँ ये स्टॉक भी आप अपनी रडार पर रख सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपने लाइक भी कर दिया होगा। कहना चाहूँगा दोस्तों मैं SEBI registered एक्सपर्ट नहीं हूँ, किसी भी स्टॉक में आप ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट करते हैं अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह अवश्य लीजिएगा। यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए बनाया गया था। और हाँ, आपको स्क्रीन पर हमारे कोर्सेज के थोड़े बहुत अंश दिख रहे होंगे, तो हाँ आप हमारा कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में। Take care, bye.